Right. Hush.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम तरुण स्वर्णकार है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Indian Ayurvedic Doctor. Video को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our YouTube channel and press the bell icon for latest updates. दोस्तों, मैं तरुण स्वर्णकार आपके लिए चरक पार्ट सेकंड यानी चरक उत्तरार्ध के लेक्चर्स की एक सीरीज़ लाया हूँ, जिसमें आज हम बात करेंगे चरक चिकित्सा स्थान अध्याय चार रक्तपित्त चिकित्सा अध्याय की। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले हम सभी मंगलाचरण करेंगे और गणेश जी को याद करके आज के टॉपिक की शुरुआत करेंगे। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। तो दोस्तों, आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। अथातो रक्त पित्त चिकित्सितम व्याख्यास्यामः, यानी ज्वर चिकित्सा अध्याय के बाद हम रक्त पित्त चिकित्सा अध्याय की व्याख्या की जाएगी। तो इसमें सबसे पहले शुरुआत करते हैं तीसरे श्लोक से। इसमें एक वर्ड आया है पंचगंगे। तो यह वर्ड पंजाब प्रदेश के लिए है। पंजाब प्रदेश के लिए एक शब्द और आया है पांचाल देश। पांचाल देश कहाँ आया है? जनपदोध्वंस विमान स्थान अध्याय तीन में। तो ये याद रखने वाली बात है दोस्तों, ये पीजी के लिए आज से इम्पोर्टेंट हो सकता है। आगे अब हम बात करते हैं श्लोक नंबर पाँच में, महागदम महावेगम अग्निवत शीघ्रकारी च। ये एक इम्पोर्टेंट लाइन है। यहाँ पे एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है महागदम, ये शब्द आया है। तो ये शब्द इसके अलावा और जगह भी आया है चरक में, और रोगों के लिए भी आया है। वो कौन कौन से हैं मैं बताता हूँ। सबसे पहले चरक चिकित्सा स्थान चार, इसमें है रक्तपित्त के लिए। तो क्या आया है? महागदम महावेगम अग्निवत शीघ्रकारी च। फिर उसके बाद चरक चिकित्सा स्थान दस में भी आया है यही वर्ड। ये आया है अतत्वाभिनिवेश के लिए, अतत्वाभिनिवेशम तमाहुराप्ताम महागदः, महागदम सॉरी। अब इसके अलावा चरक चिकित्सा बारह में शोथ के लिए भी महागद वर्ड का यूज़ किया गया है, महागदस्य। फिर इसके अलावा चरक चिकित्सा स्थान अध्याय चौबीस में मदात्य के लिए भी महागद वर्ड का यूज़ किया गया है, महादोषम महागदम। मैं एक बार वापस रिपीट कर लेता हूँ। चरक चिकित्सा स्थान चार, दस, बारह एवं चौबीस में आने वाले रोग के लिए महागद शब्द का प्रयोग किया गया है, जो कि इस प्रकार है: रक्तपित्त महागदम महावेगम अग्निवत शीघ्रकारी च, अतत्वाभिनिवेश अतत्वाभिनिवेशम तमाहुराप्ताम महागदम, शोथ महागदस्य, मदात्य में महादोषम महागदम।
अब हम आगे बात करते हैं इसके निदान की। तो इसके निदान यहाँ पे बता रखे हैं, तस्योष्णम तीक्ष्णमलम च कटूनि लवणानि च घर्मश्च अन्न विदाहश्च हेतु पूर्व निर्देशित है। मतलब तस्योष्णम उष्ण द्रव्य, तीक्ष्णम अम्लम तीक्ष्ण द्रव्य, अम्लम च कटूनि लवणानि च, अम्ल लवण व कटु आहार विहार, मतलब अम्ल लवण व कटु का अत्यधिक सेवन। घर्म, घर्म शब्द आया आतप या तीव्र धूप सेवन से, तो तीव्र धूप का सेवन। विदाहश्च विदाही अन्नपान का सेवन, ये सब कारण है रक्तपित्त के। ये पूर्वम निर्देशित है, मतलब ये पहले ही बताया जा चुके हैं। कहाँ बताया जा चुके हैं दोस्तों? निदान स्थान अध्याय दो में, ठीक है, निदान स्थान के अध्याय दो में ये पहले ही बताया जा चुके हैं। अब हम बात करते हैं रक्तपित्त की संप्राप्ति की। तो रक्तपित्त की संप्राप्ति में एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है जो पीजी में जनरली पूछी जाती है। ये पूछा जाता है कि ये किस रोग के लिए आया है। तो ये जो लाइन है, तस्योष्मणा द्रवो धातुर्धातो धातोः प्रसिच्यते, ठीक है। तो इसमें हम शुरुआत करते हैं, संप्राप्ति के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले हमने निदान सेवन किया। तो निदान सेवन से बढ़ा हुआ पित्त जब अपने स्थान से निकलकर रक्त धातु में प्राप्त होता है तो वह पित्त रक्त से ही उत्पन्न होने के कारण उस रक्त में जाकर अधिक रूप से बढ़ जाता है और उसे दूषित भी कर देता है। उस पित्त की ऊष्मा से मांस आदि धातुओं से वह द्रव धातु निकलता है, जिससे रक्त वाहिनियों में रक्त की वृद्धि हो जाती है। अब इसको मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। तो इससे इस प्रकार से समझा जा सकता है। सबसे पहले निदान सेवन किया, उससे क्या हुआ, पित्त का प्रकोप हुआ। अब उस बढ़े हुए पित्त के कारण रक्त की दूषित हुई। अब रक्त और पित्त क्या है, आश्रय आश्रयी भाव में पाए जाते हैं। मतलब रक्त बढ़ेगा तो पित्त बढ़ेगा, पित्त बढ़ेगा तो रक्त की भी दुष्टि होने के चांसेस रहेंगे। अब चूँकि रक्त दूषित हो चुका है तो इस रक्त दूषित रक्त के द्वारा पित्त की और अधिक दुष्टि होती है, यानी पित्त की और अधिक पित्त और अधिक दूषित होता है। तो फिर ये दूषित पित्त क्या करता है कि दूषित पित्त की ऊष्मा से मांस आदि धातुओं का स्विन्न होकर जलीयांश निकलता है, मतलब मांस आदि धातुओं को स्विन्न करता है, उनका स्वेदन करता है, जिससे जलीयांश निकलता है। अब इस जलीयांश, यह जलीयांश रक्त में मिश्रित हो जाता है, जिससे रक्त की मात्रा में वृद्धि हो जाती है। अब रक्त की मात्रा में वृद्धि हो जाती है तो शरीर के छिद्रों से रक्त का निष्कासन होने लगता है। अब हम बात करते हैं रक्तपित्त की निरुक्ति की। संयोगात् दूषणात् तत्तु सामान्यात् गंधवर्णयोः रक्तस्य पित्तमाख्यातं रक्तपित्तं मनीषिभिः। तो यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है, संयोगात, रक्त और पित्त का संयोग होने से, दूषणा तत्तु यानी पित्त द्वारा रक्त के दूषित, रक्त की दुष्टि करने से सामान्यात गंध वर्णयो यानी रक्त और पित्त के गंध व वर्ण में तुल्यता होने के कारण रक्तस्य पित्तमाख्यातम रक्त पित्तम मनीषी भी, इस प्रकार के रक्त को विद्वान लोग रक्त पित्त कहते हैं। अब आगे इन्होंने बात की है प्लीहानम च यकृतश्चैव तदधिष्ठाय वर्तते स्रोतांसी रक्तवाहिनी तन्मूलानि ही देयताम। मतलब यहाँ पे जो रंजक पित्त है उसके स्थान के बारे में बताया गया है कि रंजक पित्त यकृत व प्लीहा में विधान <clears throat> प्रधान रूप से रहता है। यानी आचार्य चरक ने रंजक पित्त का स्थान बताया है यकृत एवं प्लीहा। अगर हम अधर आचार्यों की बात करें तो वाग्भट ने रंजक पित्त का स्थान बताया है आमाशय। उसके अलावा शारंगधर ने बताया है हृदय को रंजक पित्त का स्थान, मुख्य स्थान। अब हम रक्तपित्त के लक्षणों की बात कर लेते हैं दोषों के अनुसार। तो दोषों के अनुसार रक्तपित्त के लक्षण इस प्रकार हैं। कफजन्य रक्तपित्त के लक्षण अपन, अपन देखें तो वो हैं सांद्रम स पांडु स स्नेहम पिच्छिलम च कफान्वितम, अर्थात सांद्रम तो यह जो रक्तपित्त निष्कासित रक्त होता है यह गाढ़ा होता है, स पांडु पांडु वर्ण का होता है, स स्नेहम थोड़ा स्नेहयुक्त होता है, पिच्छिलम चिपचिपा होता है। इस प्रकार का कफज रक्तपित्त को जानना चाहिए। फिर वातिक रक्तपित्त के अपन अगर लक्षण देखें तो क्या है, श्याव अरुणम सफेनम च तनुरुक्षम च वातिकम। श्याव यानी जैसे बादल जो होते हैं उनके समान, जो घने बादल होते हैं ना पानी वाले, वैसे कुछ वर्ण का, काला सा हल्का सा श्याम वर्ण का। अरुणम, अरुणम मतलब हल्का पीलापन लिए हुए रक्तवर्ण। सफेनम झागयुक्त, तनु पतला एवं रुक्ष होता है इस प्रकार का रक्तपित्त। अब मेन है पित्तजन्य रक्तपित्त के लक्षण, ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी जाता है। रक्तपित्तम कषायाभम कृष्णम गोमूत्र सन्निभम मेचकागार धूमाभम अंजनाभम च पैत्तिकम। यानी जो पित्तजन्य रक्तपित्त है वो उसका वर्ण के बारे में बताया है कि वह कषायाभम कृष्णम मतलब कषाय के समान कृष्ण वर्ण वाला, या फिर गोमूत्र सन्निभम गोमूत्र के समान, मेचकागार धूमाभम यानी घर से निकले हुए धूम्र मतलब ग्रह धूम के समान वर्ण वाला, या अंजनाभम, अंजनाभम मतलब सुरमा या काजल के समान वर्ण वाला होता है। अब नीचे संसृष्ट लिंगम संसर्गात त्रिलिंगम सन्निपातिकम, मतलब अगर दो दोषों के लक-, मिले हुए जो लक्षण में दिखाई देते हैं तो उसे द्वंद्वज रक्तपित्त समझना चाहिए, और तीनों दोषों के मिलने से तीनों दोषों के लक्षणों वाला सन्निपातिज रक्तपित्त होता है।
अब हम आगे बात करते हैं रक्तपित्त की साध्य साध्यता। तो जो रक्तपित्त एक दोषज होता है वह साध्य होता है, दो दोषज होता है वो याप्य होता है, और त्रिदोषज जो होता है वो असाध्य होता है। इसके अतिरिक्त हम देखें कि जिस व्यक्ति का देह क्षीण हो गया हो, क्षीण देह से, ठीक है, वो व्यक्ति भी असाध्य रक्तपित्त वाला होता है, ठीक है। इसके अलावा अब हम आगे बात करते हैं रक्तपित्त की द्विधा गति। तो गति ऊर्ध्वम अधश्चैव रक्तपित्तस्य दर्शिता ऊर्ध्वा सप्तविध द्वारा द्विद्वारा त्वधरा गति, यानी दो प्रकार की गतियां होती है, ऊर्ध्वग रक्तपित्त और अधोग रक्तपित्त। अगर हम यहाँ पे गति के अनुसार अगर हम रक्तपित्त के भेदों की बात करें तो तीन होते हैं, ऊर्ध्वग रक्तपित्त, अधोग रक्तपित्त और उभयग रक्तपित्त, ठीक है। तो जो ऊर्ध्वग रक्तपित्त होता है तो ऊर्ध्वग स्थान सात हैं, ठीक है, सात छिद्रों के द्वारा। आगे हम बात करेंगे कौन से सात छिद्र। और अधोग रक्तपित्त के दो छिद्रों द्वारा रक्त निकलता है, जैसे मूत्रेंद्रिय और मल मलवाहक मतलब गुदा द्वार, ठीक है, यहाँ से। अब यहाँ पे सप्त छिद्राणी बता रखे हैं, शीर्षि द्वे च अध साध्यम ऊर्ध्वगम याप्यम त्वधोगम मार्गो तु द्वावसाध्यम प्रपद्यते यदा तु सर्वच्छिद्रेभ्यो रोमकूपेभ्य एव च वर्तते ताम संख्या संख्येयाम गति तस्याहुरांतिकीम। जो ये आंतिकीम वर्ड है ये पीजी वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्री पीजी टेस्ट के लिए। तो ये पूछते हैं अंतिकी गति या अंत करने वाली या मृत्यु देने वाली असाध्य गति किस रोग में होती है। तो यहाँ आंतिकी वर्ड से हमें समझना चाहिए कि जो असाध्य रक्तपित्त होता है, तो रक्तपित्त रोग के लिए ये है आंतिकी की गति, तो असाध्य रक्तपित्त के लिए आंतिकी गति का वर्णन किया गया है। अब इसने क्या बता रखा है यहाँ पे इसमें कि सिर के सात छिद्र होते हैं, दो नाक, दो कान, दो नेत्र और एक मुख। और अधोभाग में क्या होता है, गुदा व मूत्रमार्ग। तो ऊर्ध्व भाग से निकलने वाला रक्तपित्त साध्य होता है, अधोमार्ग से निकलने वाला रक्तपित्त याप्य, और जो दोनों मार्गों से निकलता है वो असाध्य होता है, ठीक है। जब रक्तपित्त शरीर के सभी छिद्रों रोमकूपों से निकलने लगता है तो उस गिनी न जा सकने वाली रक्तपित्त की गति आंतिकी गति अर्थात अंत करने वाली, मृत्यु देने वाली गति कही जाती है, यह असाध्य होती है। अब हम आगे बात करते हैं, यहाँ पे मैंने ऊपर लिख रखा है सुर, एस यू आर। तो ये निदान बता रखे हैं कि अगर अपन स्निग्ध और उष्ण का अधिक सेवन करने से जो रक्तपित्त होता है वो कफानुबंधी रक्तपित्त होता है, यानी ऊर्ध्वक रक्तपित्त हम कह सकते हैं। और जो उष्ण और रुक्ष के अधिक, उष्ण और रुक्ष के अधिक सेवन से होता है, ठीक है, वो किस प्रकार का होता है, वातानुबंधी रक्तपित्त या अधोग रक्तपित्त। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अब रक्तपित्त की असाध्यता के बारे में बता रखा है, तो इसमें यहाँ पे दोनों मार्गों से जो उभय मार्ग से रक्त निकलता हो वो, कुणपगंधी हो वो, ठीक है। इसके अलावा संसृष्टम वात कफा कफ वाताभ्याम यानी त्रिदोषात्मक हो वो। इसके अलावा कंठे सज्जति, जो रक्तपित्त कंठ में आकर रुक जाता हो, ठीक है। इसके अलावा सर्व उपद्रव युक्त हो। इसके अलावा हारिद्र, नील, हरित्र, ताम्र वर्ण के रूप में, मतलब ताम्र वर्ण का हो, दिखाई पड़ता हो। इसके अलावा रोगी अत्यंत क्षीण हो गया हो, या फिर क्षीणस्य कास मानस्य, कि जब वो क्षीण हो गया और खांसता हो, तो इस प्रकार के रक्तपित्त के रोगी को असाध्य मानना चाहिए। इसके अलावा द्विदोषानुग यानी दो दोषों से युक्त, या शांतम शांतम प्रकुप्यति, जो मतलब बार बार शांत होता है, बार बार उठ जाता है, इस प्रकार का। मार्गान मार्गाचरेत्वा, मतलब मार्ग बदल बदल के, कभी जैसे मूत्र मार्ग से निकल रहा है, कभी गुद मार्ग से निकल रहा हो, मतलब मार्ग चेंज करता हुआ निकलता है, तो इस प्रकार के रक्तपित्त साध्य होते हैं। ठीक है दोस्तों, इनकी आप एक टेबल बना लेंगे तो अच्छा होगा। मैं टेबल ऐसे मैं आपको बना तो नहीं सकता, मैं आप एक बार आपको आइडिया दे देता हूँ बोल के, तो आप लोग उसको तो मतलब टाइप नोट कर लीजिए, मैं बता रहा हूँ। तो साध्य रक्तपित्त कौन कौन से हुए? तीन प्रकार के होते हैं, एक दोषज या ऊर्ध्वग या सुख काले, हेमंत व शिशिर ऋतु में होने वाले रक्तपित्त। क्यों ऐसा क्यों कहा गया है सुख काले? क्योंकि हेमंत व शिशिर ऋतु में क्या होता है, पित्त का संचय काल होता है, ठीक है। तो इसमें अपन अगर पंचकर्म कराते हैं तो आसानी से रोग शांत हो सकता है, आसानी से दोषों को बाहर निकाला जा सकता है। अब हम या, याप्य रक्तपित्त की बात करें तो इसमें आते हैं संसर्गज या द्विदोषज रक्तपित्त, अधोग रक्तपित्त, शांतम शांतम प्रकुप्यति, मतलब जो बार बार शांत होता है बार बार उठता है, इस प्रकार का, या मार्गान मार्गाचरित, इस प्रकार का जो रक्तपित्त होता है, यानी कि एक मार्ग से बंद हो जाए तो दूसरे मार्ग से निकलने लग जाए, फिर दूसरे मार्ग से बंद हो जाए तीसरे मार्ग से निकलने लग जाए, तो ये मार्गान मार्ग हो गया। तो इस प्रकार का जो रक्तपित्त होता है वो याप्य होता है। अब हम असाध्य रक्तपित्त की बात करें तो त्रिदोषज या उभयग, मतलब दोनों मार्गों से निकलने वाला, या कंठे सज्जति जिसमें रक्तपित्त कंठ में रुक गया हो, कुणपगंधी, क्षीण देह, क्षीणस्य कासमानस्य, यानी जो इसमें क्षीण देह भी हो गया और साथ में कास या खांसी भी चलती है उसके, तो इस प्रकार का रोगी, आंतिकी गति युक्त रक्तपित्त। और इसके अलावा अपन ने पढ़ा था हारिद्र नील हरित ताम्र वर्ण उपद्रव युक्त, तो इस प्रकार के जो रक्तपित्त होते हैं वो असाध्य होते हैं। ठीक है दोस्तों, ये एक इम्पोर्टेंट बात है।
अब हम बात करते हैं रक्तपित्त की साध्यता। तो यहाँ पे यही मैं बता ही चुका हूँ, जो एक मार्गम होता है, जैसे एक दोषज की कहना चाह रहा है ये, रोगी बलवान होता है, ठीक है, अत्यधिक वेग से रक्त नहीं निकलता है, सुख काले, जो सुख काल जैसे कि हेमंत व शिशिर ऋतु में उत्पन्न होता है या जिसमें कोई उपद्रव नहीं होता है, इस प्रकार का रक्तपित्त साध्य होता है। अब जहाँ मैंने सुर की बात की थी, एस यू आर, स्निग्ध, उष्ण और रुक्ष की, तो उसी के बारे में बताया गया है कि अधिकतर ऊर्ध्वग रक्तपित्त, ऊर्ध्व मार्ग से निकलने वाला रक्तपित्त क्या होता है, स्निग्ध व उष्ण आहार विहार के सेवन से होने वाला होता है, ठीक है। और अधोग रक्तपित्त उष्ण व रूक्ष, तो ये उष्ण गुण पित्त को दूषित करता है। इसके अलावा स्निग्ध का अधिक सेवन करते हैं तो कफ की दृष्टि होती है। तो यहीं आगे नीचे बताया जाएगा कि जो ऊर्ध्वक रक्तपित्त है वो कफानुबंधी होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अपन जो निदान सेवन करते हैं वो स्निग्ध और उष्ण होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। और इसके अलावा जो रक्तपित्त अधोग मार्ग का होता है उसमें उष्ण और रुक्ष ये निदान होता है। अब हम आगे बात करते हैं रक्तपित्त में दोष संसर्ग, जो मैं आपको बता चुका हूँ। जो ऊर्ध्वक रक्तपित्त होता है उसमें कफ का अनुबंध होता है और जो अधोग रक्तपित्त होता है उसमें वात का अनुबंध होता है। और अगर इन दोनों का अनुबंध रहता है तो उभयक रक्तपित्त होता है, यानी उभयमार्गी रक्तपित्त। अब रक्तपित्त में हम चिकित्सा क्रम की बात करें या, या, या अपन इसे चिकित्सा सूत्र भी बोल सकते हैं, तो वो है अक्षीण बल मांसस्य रक्तपित्तम यदश्नतः तद्दोष दुष्टम उत्क्लिष्टम नादौ स्तंभनम अहर्ति। यानी ये बताना चाह रहा है कि अक्षीण बल मांसस्य मतलब ऐसा रोगी जिसका बल व मांस क्षीण नहीं हुआ हो, उसमें दोषों उत्कृष्ट दोषों को निकालने के लिए प्रारंभ में ही रक्त को रोकने का प्रयास नहीं करना चाहिए। यानी कि अगर रोगी रोगी बलवान है और उसके बल व मांस यानी धातुएं क्षीण नहीं हुई हैं, तो इस प्रकार के रोगियों में स्टार्टिंग में ब्लीडिंग होने देनी चाहिए। क्या है कि जब ब्लीडिंग होती है तो दूषित रक्त जो बढ़ा हुआ रक्त है वो बाहर निकल जाता है। एक बार वो बाहर निकल जाता है फिर उसके बाद आप स्तंभन कर्म करके और रोक सकते हैं। अब इसने आगे बता रखा है कि अगर हम स्टार्टिंग में ही उस ब्लड को रोक देते हैं और दोषों के उत्कृष्ट और कर देते हैं, मतलब उत्कृष्ट दोषों को बाहर नहीं निकालते हैं और स्तंभन कर्म कर देते हैं, तो कौन कौन सी व्याधियाँ हो सकती है। तो इसने बता रखा है गलग्रह, गले में जकड़न होना, पूतिनस्य, पूतिनस्य मतलब पूति गंधयुक्त नस्य, जो जैसे नाक में से जो जैसे लिक्विड निकलता है उसमें बहुत बुरी गंध आती है, जैसे कि पीनस रोग जो होता है उसमें भी ऐसा ही होता है बिगड़े हुए जुकाम में। इसके अलावा मूर्छा, अरुचि, ज्वर, गुल्म, प्लीहा वृद्धि, ठीक है, आनाह, किलास, श्वेतकुष्ठ, मूत्रकृच्छ, कुष्ठ, अर्श, विसर्प, वर्ण की हानि, भगंदर, बुद्धि व इंद्रियों की अपने विषयों को ग्रहण करने में असमर्थता, ये सब उपद्रव हो जाते हैं। तो ये कुछ याद रख लेना इसमें, अगर पूछे तो दो नंबर में पूछेगा जो आप बता सकते हो। अब यहाँ पे रक्त स्राव में प्रारंभ में उपेक्षा, तो वो पहले ही बताया जा चुका है कि बल व दोष का विचार करने वाले तथा चिकित्सा में सिद्धि की इच्छा रखने वाले चिकित्सक के लिए यह उचित है कि बलवान रक्तपित्त के रोगी के निकलते हुए रक्त को प्रारंभ में उपेक्षा कर देनी चाहिए, यानी प्रारंभ में निकलना देना चाहिए और उसको निकलने से रोकना नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि पहले दूषित जो रक्त है उसको बाहर निकाल देंगे तो फिर बाद में रोग जल्दी शांत हो जाएगा। अब आगे बात करें कि रक्त पित्त में लंघन, प्रायेण ही समुत्क्लिष्टम आम दोषात् शरीराणाम वृद्धिं प्रयाति पित्तास्रक तस्मात् लंघनमादितः। यानी प्रारंभ में प्राय मनुष्यों में आम दोष के बढ़ जाने के कारण उबड़ा हुआ पित्त और रक्त वृद्धि को प्राप्त होता है, अतः आम दोष को पकाने के लिए प्रारंभ में लंघन कराना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है कि प्राय आम दोष की वृद्धि हो जाती है इस रोग में, तो उस आम दोष की वृद्धि होने के कारण रक्तपित्त की वृद्धि होती है। तो इस आम दोष को पचाना जरूरी होता है, जब तक ये आम दोष नहीं जाएगा तब तक रोग को शांत करने में आसानी नहीं होगी। तो इस आम दोष के पाचन के लिए सर्वप्रथम लंघन कराया जाता है। लेकिन दोस्तों ये लंघन जो कराया जाता है ये बलवान रोगियों में कराया जाता है, तो दोष व रोगी के बल को देखते हुए लंघन कराया जाता है। फिर उसके बाद आगे इसने बता ही रखा है, मार्गौ दोषानुबंधम च निदानम प्रसमीक्ष्य च, मतलब किस किस की समीक्षा करनी चाहिए, किस किस को देखना चाहिए वैद्य को, उसके बारे में बता रखा है। लंघनम रक्त पित्तादौ तर्पणम व प्रयोजयेत, ये लाइन इंपॉर्टेंट लाइन है प्री पीजी की दृष्टि से भी। ये यूँ क्यों उठा के दे दी जाती है कि किस रोग के लिए है, या फिर एक इसमें यह किया जाता है कि खाली स्थान छोड़ दिया जाता है, fill in the blank type, और चार ऑप्शन में दे दिया जाता है। तो लंघनम रक्त पित्तादौ तर्पणम व प्रयोजयेत, मतलब या तो लंघन या तर्पण कर्म का प्रयोग करते हैं। कैसे किया करते हैं कि इसमें देखते हैं सबसे पहले किस मार्ग का है, कि ऊर्ध्व मार्ग से निकल रहा है या अधो मार्ग से निकल रहा है या दोनों मार्ग से निकल रहा है। इसके अलावा कौन से दोष का अनुबंध है, अब अपन जानते हैं ऊर्ध्व मार्ग में कफ का होता है, अधो मार्ग में वात का होता है, तो कौन से दोष का अनुबंध है। इसके अलावा क्या निदान सेवन किया है, जैसे कि सुर मैंने बताया था कि स्निग्ध उष्ण निदान है या फिर उष्ण और रुक्ष निदान है। इन सब की समीक्षा करके ही लंघन या तर्पण का प्रयोग करवाना चाहिए। अब लंघन का प्रयोग कब करवाना चाहिए, तर्पण का प्रयोग कब करवाना चाहिए, इसके बारे में नीचे विमर्श में दे रखा है।
कि ता कि रक्तपित्त में वात व कफ का अनुबंध, वात या कफ का अनुबंध होता है। यदि कफ का अनुबंध होता है तो ऊर्ध्व भाग से रक्त निकलता है, ठीक है। इसमें साम पित्त रहता है और इसका कारण स्निग्ध व उष्ण होता है। ये सारी बातें आप पढ़ चुके हैं। अर्थ है ऊर्ध्व में लंघन कराना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। ऊर्ध्व रक्तपित्त जो है उसमें लंघन कर्म कराना चाहिए। इसके अलावा जिससे साम पित्त और कफ का पाचन हो जाता है। अब आता है वात का अनुबंध अगर होता है तो अधोभाग से रक्त निकलता है, तो पक्व पित्त रहने के कारण यहाँ पर लंघन न कराकर इसकी जगह तर्पण कराना चाहिए। कुल मिला के दोस्तों आप ये याद कर लीजिए, जो ऊर्ध्वक रक्तपित्त होता है उसमें तो लंघन कर्म कराते हैं और अधोग रक्तपित्त में तर्पण कराते हैं। कब? जब रोगी बलवान हो, जब अपन को मार्ग का, दोष के अनुबंध का और निदान की अपन ने समीक्षा की हुई हो, ठीक है। ये अच्छे से याद कर लेना कि ये कब है, बलवान रोगी के लिए ये, ठीक है। बलवान रोगी में लंघन या तर्पण कर्म करवाते हैं। लंघन किस में कराते हैं? ऊर्ध्वग रक्तपित्त में, और तर्पण कराते हैं अधोग रक्तपित्त में। अब हम आगे बात करते हैं, रक्तपित्त में अगर पिपासा हो तो यहाँ पे ह्रीबेर आदि पानीय देते हैं। तो ह्रीबेर आदि पानीय में पांच चीज़ें होती है, सुगंध वाला या ह्रीबेर, चंदन, उशीर, मुस्त पर परपटक, मुस्त एवं परपटक, ये पांच होते हैं, ठीक है। तो एक आपने पढ़ा होगा षडंग पानीय, ये ज्वर ज्वर में आपको बताया था या फिर ज्वर में आपने पढ़ा होगा, तो उसमें क्या कंटेंट थे? मुस्त परपटक ओशीर, चंदन उदिच्य नागरई, ये छह कंटेंट थे षडंग पानीय में। तो इन छह में जो उदिच्य है उसी को यहाँ पे हीबेर कहा गया है, ठीक है। और नागर यानी सौंठ को हटा के जो पांच बचते हैं उन सभी का पानीय जो बनाते हैं हम, उसको हीबेर आदि पानीय कहते हैं। यानी आप समझ गए होंगे दोस्तों, हीबेर आदि पानीय क्या है, षडंग पानीय में से अगर अपन नागर यानी शुंठी को या सौंठ को हटा देते हैं तो वो ह्रीबेर आदि पानीय हो गया, ठीक है। इसे पिपासा में देते हैं। अब हम बात करते हैं ऊर्ध्वगे तर्पणम पूर्वम पेय पूर्वम अधोगते काल साथ में अनुबंधज्ञो दद्यात प्रकृतिम अल्पवित। यानी अब यहाँ पे आ, कुछ लोगों को लगेगा कंट्रोवर्शियल बात कर दी, कैसे? यहाँ पे जो ऊर्ध्वग है रक्तपित्त उसमें तर्पण का प्रयोग करने को कहा है, और जो अधः रक्तपित्त है वहाँ पर पेया का प्रयोग करने को कहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग सोचेंगे कि यार पहले तो अपन ने आपने बताया था कि कि ऊर्ध्वग में लंघन और अधोग में तर्पण का प्रयोग बताया, तो वो था बलवान रोगियों के लिए, और वो था किसको देख के, मार्ग, दोषानुबंध और निदान की समीक्षा करके था। अब यहाँ पे अपन ने समीक्षा किया काल की, सात्म्य की, दोषानुबंध की, प्रकृति की, इस प्रकार और पथ्यों की कल्पना को जानने वाले चिकित्सक को लंघन कराने के बाद ऊर्ध्वग रक्तपित्त में पहले तर्पण कराना चाहिए, ठीक है, और अधोगामी रक्तपित्त में पहले प्रिया का पेया का प्रयोग किया करना चाहिए। यानी जो दुर्बल रोगी होते हैं उनमें जनरली अपन क्या करते हैं, पहले ऊर्ध्वग रक्तपित्त में तर वो तर्पण का प्रयोग करते हैं और अधोग में पेया का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और जो बलवान रोगी है उसमें क्या करते हैं, पहले लंघन करा के तर्पण कराते हैं ऊर्ध्वग में, और अधोग में क्या कराते हैं, पहले तर्पण कराते हैं फिर पेया प्रयोग करवाते हैं। तो ये जो लाइन मैंने ऊपर लिख रखी है इसको नोट कर लीजिएगा, ये इम्पोर्टेंट है बलवान रोगी के लिए, ठीक है। अगर रोगी बलवान नहीं है, रोगी दुर्बल है, तो यहाँ पर डायरेक्ट तर्पण का प्रयोग करवाना और तर्पण का प्रयोग करवाना ऊर्ध्वग रक्तपित्त में, और अधोग रक्तपित्त में करवाना है पेया का प्रयोग, ठीक है दोस्तों, ये ज़रूर याद रखिएगा। अब हम आगे चलते हैं, खर्जूरादि तर्पण, लाजा तर्पण, ये नाम याद रखिएगा दोस्तों। तीन प्रकार के तर्पण का प्रयोग किया जाता है यहाँ पे रक्तपित्त की चिकित्सा में, खर्जूरादि तर्पण, लाज तर्पण और अम्ल तर्पण। अम्ल तर्पण ये रहा, अम्ल रस का जो निर्देश है ये अम्ल तर्पण है। तो ये कब किया जाता है, जब प्यास लगे व्यक्ति को, ठीक है, और उसकी खाने में रुचि नहीं हो, मंदाग्नि हो, तो मंदाग्नि की चिकित्सा के लिए अपन अम्ल रस के तर्पण करते हैं, अम्ल रस पिलाते हैं। मतलब अम्ल रस में अपन क्या देते हैं, खट्टे अनार का रस या फिर आंवले का रस तर्पण के लिए देते हैं। अब यहाँ पे मैंने अंडरलाइन कर रखा है कोरदूष को, ठीक है, रक्तपित्ती के आहार में बता रखा है, मतलब पथ्य बता रखा है कोरदूष। इसी प्रकार शाक में गंडीर को पथ्य बता रखा है। अब यहाँ पे आपने अगर पढ़ा हो निदान स्थान में, तो निदान स्थान के दूसरे अध्याय में, निदान स्थान द्वितीय चैप्टर में कोदो तथा गंडीर, कोदो मतलब वही कोरदूष, तो कोदो तथा गंडीर को रक्तपित्त का कारण बताया गया है, उसी का यहाँ सेवन करना बताया गया है। इसका तात्पर्य यह है कि कोदो, सेम का शाक और उड़द के यूष या दाल के साथ खाने पर रक्तपित्त कारक होता है, और केवल कोदो के चावल का यावागु या तर्पण प्रयोग कषाय मधुर व हल्का को होने के कारण रक्तपित्त नाशक होता है। मतलब यहाँ पे कहने का मतलब यह है, अगर कोरदूष का आप केवल केवल कोरदूष को अकेले को यूज करते हैं तो वो रक्तपित्त नाशक है। उसके साथ यदि आप सेम का शाक या उड़द का यूष प्रयोग करते हैं खाने में, या दाल प्रयोग करते हैं उड़द की खाने में, तो वह रक्तपित्त का कारण होता है, रक्तपित्त कारक होता है। इसी प्रकार का गंडीर का है, तो गंडीर की दो प्रजाति होती है, जलज और स्थलज। तो स्थलज प्रजाति जो होती है वो रक्तपित्त कारक होती है और जलज रक्तपित्त नाशक होती है। इसी के अलावा गंडीर को अगर केवल गंडीर का अपन शाक का सेवन करते हैं तो वो रक्तपित्त नाशक होता है, और गंडीर का सुरा सोवीर के साथ प्रयोग करते हैं तो वह रक्तपित्त में कारण होता है।
ये इंपॉर्टेंट चीज़ थी दोस्तों, याद रखने वाली है, पीजी में पूछी जाती है। अब रक्तपित्त में मांस का प्रयोग है, आप देख लेना, कबूतर का मांस, लाव का मांस, रक्ताक्ष, बटेर, खरहा, कपिंजल, गौरैया, एण, हरिण, इन सब के मांस का प्रयोग हितकर बताया गया है। अब आगे बताया दोषानुसार पथ्य, तो दोष के अनुसार कफज अनुबंध हो अगर ऊर्ध्वक रक्तपित्त हो तो यूष व शाक इनका प्रयोग बताया गया है। इसके अलावा वात का अनुबंध होने पर मांस रस का प्रयोग बताया गया है। अब यहाँ पे आगे हम बढ़ते हैं, ये रिंग मार लेना दोस्तों इनकी। अब आगे जो इम्पोर्टेंट चीज़ हम बात करते हैं वो है रक्तपित्त में निदान परिवर्जनम। वैसे अपन पढ़ते ही आए हैं हमेशा, संक्षेपतः क्रिया योगो निदानः परिवर्जनम, मतलब संक्षेप में किसी भी रोग की चिकित्सा है उसके कारणों का परिवर्जन करना। जैसे ज़्यादा मीठा खाने से शुगर होती है तो शुगर कंट्रोल करने के लिए मीठा कम कर दो, तो वो निदान का परिवर्जन है, ठीक है। तो अगर आप निदान को सेवन नहीं करेंगे तो ऑटोमेटिक धीरे धीरे करके बॉडी नॉर्मलाइज होगी और आपको उस बीमारी से मुक्ति मिलेगी। तो रक्तपित्त में भी निदान परिवर्जन को महत्व दिया गया है। फिर आगे हम बात करते हैं रक्तपित्त में वमन विरेचन की, कि जिसके अक्षीण बल मांसस्य, मतलब जिसके बल और मांस क्षीण नहीं हुआ, संतर्पण उत्थितम, जिसमें रोग संतर्पण से उत्पन्न हुआ हो, ठीक है, जिसका शरीर बलवान हो, जिसका जिसका रोग में कोई उपद्रव नहीं हो और जो रोगी संशोधन करने योग्य हो, उनमें विरेचन ऊर्ध्वग में और वमन कराना चाहिए अधोगामी रक्तपित्त में। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, याद रखना कि ऊर्ध्वग रक्तपित्त में अपन विरेचन कराते हैं और अधोग रक्तपित्त में अपन वमन कराते हैं, यानी प्रतिमार्ग चिकित्सा। तो आपने निदान स्थान में भी ये वर्ड पढ़ा होगा, प्रतिमार्गम च हरणम, यानी रक्तपित्त में प्रतिमार्ग चिकित्सा की जाती है। फिर इसके बाद हम आगे इंपॉर्टेंट विरेचनार्थ द्रव्य एक रीडिंग मार लेना, वमनार्थ द्रव्य में कौन सा वमन द्रव्य यूज करते हैं इसकी भी रीडिंग मार लेना। संशोधन के पश्चात कर्तव्य, संशोधन के पश्चात क्या होता है, कफानुबंधी अगर रक्तपित्त है, ऊर्ध्वक रक्तपित्त है, तो संशोधन के बाद यवागु आदि का प्रयोग कराना चाहिए, ठीक है। और अगर वातानुबंध है, मतलब वायु का दुष्टि है, वायु बलवान है, तो व्यक्ति को, तो रोगी को मांसरस का प्रयोग कराना चाहिए, यवागु का प्रयोग नहीं कराना चाहिए। अब बात करते हैं आगे संशमनी क्रिया की, मतलब जिन रोगों में, जिन रोगियों में बल कमज़ोर हो जाता है, ठीक है, मतलब कमज़ोर व्यक्ति होते हैं, बल बल मांस परिक्षीण होते हैं, ठीक है, शोक को बाहर और अधिक चलन चलन से जो कर्षित हो चुके हैं, ठीक है, जिनमें मतलब शोषण द्वारा या फिर आ, बात कर सकें हम गर्भिणी हुई, वृद्ध हुआ, बालक हुआ, रूक्ष अल्प व प्रमितासन करने वाले। प्रमितासन होता है एक रसाभ्यास, यानी आप एक ही एक रस का अधिक सेवन करते हो या फिर एकदम मितव्ययता के साथ खाना खाते हो, मतलब मितव्ययता नहीं कहूँगा मैं, अल्प भोजन करते हो आप, जैसे आपकी नीड है जितनी उससे कम भोजन करते हो तो उसको प्रमितासन कहते हैं, ठीक है। इस प्रकार के रोगियों में क्या करते हैं कि संशोधन प्रक्रिया नहीं करवा के संशमन क्रिया करवाई जाती है, मतलब रोग का संशोधन नहीं करा के शमन कराया जाता है। तो रोग के शमन के लिए अपन क्या क्या यूज करते हैं, अटरूषकादि क्वाथ, ठीक है, ये नाम याद रखना दोस्तों, अटरूषकादि क्वाथ, ठीक है। इसके अलावा क्या काम लेते हैं, पद्मकादि क्वाथ, ठीक है। और अन्य योगों में फिर हम बात करते हैं, ये इम्पोर्टेंट लाइन ये पूछी पूछी जाती है पीजी में, सशोद्रम ग्रथिते रक्ते लीयात पारावतम शक्रतम, यानी कबूतर की जो बीट होती है उसका चूर्ण बना लिया सुखा के, फिर उसमें मधु मिलाकर उसका सेवन करने से यदि रक्त में गांठ पड़ गई हो तो वो गांठ खुल जाती है। दोस्तों इस चीज़ पे वैसे रिसर्च रिसर्च होनी चाहिए, जैसे कई हार्ट डिजीज़ होती है जिनमें ब्लॉकेज हो जाता है तो वो ब्लॉकेज खोला जा सकता है इसके ज़रिए। हालांकि इस पर कोई रिसर्च नहीं हुई है क्योंकि अपन जानते हैं आज के डेट में कोई अपनी लाइफ रिस्क में नहीं डालना चाहता कि कबूतर की बीट से कैसे ठीक होगा। तो लेकिन ये आयुर्वेद का जो साइंस है वो फुल्ली प्रैक्टिकल बेस्ड है। ऐसा हो सकता है पहले हुआ हो, आचार्यों ने किया हो, बट आज की डेट में ऐसा होता नहीं है, ना करवा सकते हैं, इतना आसान नहीं है ये चीज़। आप कैसे प्रयोग करवा सकते हैं किसी को, और व्यक्ति खाने को भी कैसे तैयार हो गया ये चीज़। तो वही बात है, मैं चाहता हूँ फ्यूचर में अगर इस पर एक्सपेरिमेंट हो ताकि एक बढ़िया मेडिसिन मिले, ठीक है, क्योंकि बहुत लोग मरते हैं हार्ट ब्लॉकेज के कारण, कार्डियक फेलियर वगैरह होते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप याद रखने का है किरात तिक्तादि चूर्ण, नाम याद रखना दोस्तों। इसके अलावा एक चीज़ और आई थी, किरात तिक्तादि क्वाथ, जो हमने पिछले अध्याय में पढ़ी थी पुनरावर्तक ज्वर में, ये याद रखना। किरात तिक्तादि जो क्वाथ है वो पुनरावर्तक ज्वर में आता है, किरात तिक्तादि चूर्ण रक्तपित्त में आया है, ठीक है। इसके अलावा हम बात करते हैं आगे, रीडिंग तो पूरे चैप्टर के माननी है, चरक की एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, बट मैं आपको सिर्फ इम्पोर्टेंट एग्जाम के नज़रिए से, यूजी के नज़रिए से इम्पोर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ। अब यहाँ पे चरक के टाइम में वैदुर्यमणि की भस्म, मोती की भस्म, गैरिक, काली मिट्टी, शंख भस्म, सुवर्ण भस्म, आंवला, सुगंध वाला। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट यह है वैदुर्यमणि का प्रयोग चरक के टाइम पे भी होता था, मोती की भस्म, ठीक है, शंख भस्म, सुवर्ण भस्म, इनका प्रयोग होता था, ठीक है। तो ये एक इम्पोर्टेंट बात है, पूछ लिया जाता है। अब हम बात करते हैं उशीरादि पेया, प्रियंगवादि पेया, इनका प्रयोग यहाँ पे रक्तपित्त में लाभदायक होता है।
द्राक्षादि योग कि मुनक्का के से पकाया हुआ गोदुग्ध, ठीक है, सौंठ के कल्क से पकाया या बरियरा गोक्षुरक के मूल के क्वाथ या कल्क से पकाया गया, ठीक है, इस प्रकार के बरियरा बला को बोला है, सॉरी। तो इस प्रकार के गोदुग्ध का सेवन भी रक्तपित्त में काम का होता है, रक्तपित्त को शमन करने के लिए अच्छा होता है। अब हम बात करते हैं आगे मूत्र मार्गगत रक्तपित्त में शतावरी क्षीर, ये याद रखना शतावरी गोक्षूर से युक्त सिद्धि क्षीर का प्रयोग करना चाहिए कहाँ पे, मूत्र मार्गगत रक्तपित्त में। इसके अलावा गुद मार्गगत रक्तपित्त में मोचरस से सिद्ध, मोचरस होता है बॉम्बैक्स सीबा, ठीक है, आप बॉम्बैक्स सीबा सर्च करना आपको पता लग जाएगा मोचरस क्या है। तो मोचरस से सिद्ध गोदुग्ध का या फिर वट वराह वट शंको शंकु शुंग, ठीक है, वट वराह या वट शुंग से सिद्ध के क्वाथ से सिद्ध गोदुग्ध का प्रयोग, ठीक है। इसके अलावा हम बात करें तो वासाघृत का प्रयोग यहाँ पे है। वासाघृत का प्रयोग गुल्म रोग में भी किया गया जाता है, जो हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा सर्पी गुड़ का प्रयोग रक्तपित्त में भी आता है, जीर्ण ज्वर में आता है, क्षत क्षीण में तो आएगा ही, क्षत क्षीण में तो प्रथम द्वितीय तृतीय चतुर्थ सर्पी गुड़ और सर्पी मोदक का प्रयोग आया है। इसके अलावा जीर्ण सर्दी, पित्तज स्वरभेद, इन सभी में सर्पी गुड़ का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे सर्पी गुड़ का प्रयोग पीजी के लिए आज से इम्पोर्टेंट है, पूछ लिया जाता है चार चार ऑप्शंस में। इसके अलावा रक्त कफानुबंध होने पर क्षार प्रयोग, कमल के नाल मतलब कमल की जो डंठल होता है उसको पीसकर उसका मतलब उसको जलाकर, पीसकर नहीं सॉरी, उसको लेते हैं, सुखाते हैं, उसको जला देते हैं, तो उसकी जो राख बनती है, उसका जो क्षार बनता है, उसको मधु व घी के साथ प्रयोग करने पर रक्तपित्त शांत हो जाते हैं। कौन से रक्तपित्त? रक्त कफानुबंध रक्तपित्त शांत हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा शतावर्यादि घृत का प्रयोग ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। फिर नासागत रक्तपित्त में अवपीड़ नस्य का प्रयोग, ये भी इम्पोर्टेंट है, अवपीड़ नस्य याद रखिएगा दोस्तों। फिर हम आगे बात करते हैं नासागत रक्तपित्त में जो हैं कुछ स्वरस के बारे में बताया गया है, उनको याद करने के ट्रिक आप याद रखना, डी पी थर्टी टू, ठीक है। यहाँ पे डी पी थर्टी टू से ये समझना, डी से थ्री मतलब तीन डी दो आई पी और वाई, टोटल सात यहाँ पे मुख्य रूप से स्वरस बताए गए हैं जो अपन घरेलू यूज में ले सकते हैं। तो डी थ्री में क्या आता है, डी से द्राक्षा स्वरस, डी से ही दूर्वा स्वरस और डी से दाड़िम पुष्प स्वरस। तो डी के तीन अपन को पता लगी गए, द्राक्षा, दूर्वा और दाड़िम पुष्प, ठीक है। आई से दो क्या होगा, इक्षु और स्त्री दुग्ध, मतलब इक्षु स्वरस मतलब गन्ने का रस, इक्षु मतलब गन्ना, ठीक है, तो गन्ने का रस और स्त्री दुग्ध का जो है नस्य लेना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा पी से पलांडू या प्याज और वाई से यवास मूल, तो ये सात प्रकार के जो बता रखे हैं नस्य, ये देने में फ़ायदा होता है। और जनरली मैंने प्रैक्टिकली यूज किया है, जो प्याज का रस है, कभी नक् नक्सीर आ रही हो अगर आपके एपिस्टैक्सिस, तो आप प्याज का रस डालिए दो दो बूंद, ठीक है, तो उससे बहुत जल्दी और बहुत अच्छा फ़ायदा होता है नासागत रक्तपित्त में, ठीक है। ये प्रैक्टिकली देखा हुआ है। अब यहाँ पे एक वर्ड आता है भद्रश्रीयम, ये पूछ लिया जाता है पीजी के नज़रिए से कि भद्रश्रीयम किसके लिए आया है, तो सफ़ेद चंदन को जो है भद्रश्रीय बोला जाता है, मतलब सफ़ेद चंदन का पर्याय है भद्रश्रीय। अब रक्तपित्त में शीत का प्रयोग, तो रक्तपित्त में दाह शांति के लिए विहार जो बताया है वो क्या बताया है, धाराग्रह, शीतल भूमिग्रह मतलब तहखाना, सुंदर बगीचा, शीतल जल व वायु से युक्त है बगीचा, ठीक है, वैदुर्यमणि, मोती व अन्य पात्र जो इस शीतल स्पर्श में शीतल हो, ऐसे इनका प्रयोग करना चाहिए। इसके अलावा शीत शयन कि जो अपना बिछोना होना चाहिए वो शीतल होना चाहिए, ठीक है, जो वहाँ का एनवायरनमेंट होना है वो शीतल होना चाहिए। इसके अलावा मनोनुकूल कथा, मतलब कथाएं ऐसी होनी चाहिए जिसमें जैसे वह घना जंगल हो या फिर पहाड़ियाँ हों, ठंडक वाले स्थान हो, जैसे हिमालय के स्थान, कुल्लू मनाली शिमला हैं उस टाइप के, तो उनकी कथाएं, बड़े बड़े नदी तालाबों की कथाएं, ठीक है, इस प्रकार का जो मनोनुकूल कथाएं हैं उनको सुनाने से रक्तपित्त रोगी को फ़ायदा होता है। अब हम बात करते हैं सबसे लास्ट में एक इम्पोर्टेंट चीज़ की कि सामान्य रक्त और रक्तपित्त के रक्त में क्या अंतर है। तो सामान्य रक्त और रक्तपित्त के रक्त की परीक्षा करने के लिए दो परीक्षाएं हैं। पहली ये है कि निकलते हुए, ये फर्स्ट परीक्षा अपन बता रहे हैं कि निकलते हुए रक्त में भात रोटी मिलाकर कौवे या कुत्ते को खाने को दें। यदि कौवा या कुत्ता उसको खा जाए तो शुद्ध रक्त समझना चाहिए, और यदि न खा सके तो उस रक्त में पित्त का संबंध समझना चाहिए, यानी उस रक्त को दूषित समझना चाहिए। अब हम दूसरे परीक्षा की बात करें तो सूखे सफ़ेद वस्त्र को निकलते हुए रक्त में भावित कर पुनः सुखा लें। अब सूखने के बाद गर्म जल से धो लें। यदि शुद्ध रक्त निकलता है तो क्या है, वो स्टेन जो होगा, वो दाग जो होगा वो हट जाएगा, ठीक है। और अगर रक्त पित्त मतलब पित्त युक्त रक्त होगा तो वो स्टेन बना रहेगा।
तो दोस्तों आज हमने रक्तपित्त अध्याय की पूरी बात कर ली है। आई होप आपको समझ में आया होगा। इस टॉपिक से रिलेटेड आपके मन में कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो से रिलेटेड या फिर आगे जो वीडियो बनाएंगे या पिछले वीडियो जो बनाए हैं उनसे रिलेटेड आपके कोई भी सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हम पूरी कोशिश करेंगे हम अपने ओर से बेस्ट दें। हाँ, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज़ अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, गंदा लगे बेकार लगे तो डिसलाइक करें। कारण बताइए कि क्यों बेकार लगा, क्या कमी है, ताकि हम उसमें सुधार कर सकें। तो आज का वीडियो हमारा पूरा हुआ। Please like share and subscribe our YouTube channel and पढ़ाई करिए यार, एंजॉय करिए, अच्छे से बढ़े, लोड मत लीजिए, सब बढ़िया होगा। ठीक है, तो ठीक है, अगले वीडियो में अब मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।